अमावस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूर्वजों का उद्धार नहीं हुआ, हमारे पूर्वजों का कल्यान नहीं हुआ, कहीं अधोगती में कोई चला गया है, उसका बस एक बार, रोज नहीं जरुवत है, प्रती दिन जरुवत ही नहीं है महिने में एक बार अगर हमावस्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस ठान पर समर्थित किया है अशुक यहाँ पर बढणन कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने संगाज रिशियों से माँगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही यह कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर शमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है साथ स्थान शिवलिंग के बताए हैं जहां पर धूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है साथ स्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही कि शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति प्रण करके बेकुंत लोग का निवास देए साथ इस्थान और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताए गाए हैं पहला भगवान देव दिव महादेव के शिवलिंग पर चंदन का लेपन समझ लेना ज़रा बहुत अच्छे से आपको लगता है सुपन में कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भर लगता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस्थान चंदन के बताएं पहला शिवलिंग दूसरा जहां गणेश जी का स्थान है मालू में न सबको जंगे बोलो जरा मालू में न सबको जहां गणेश जी का स्थान है वहां अलक से गणेश जी बेठें वहां नहीं शिवलिंग में जलाधारी के ठिक सामने राइट में गणेश लेप्ट में कार्थी के बीच में तीसरा शडानंत कार्थी के पर चंदन की उंगली चौथा अशोक सुन्दरी पर चंदन की उंगली पाच्वा जलाधारी पर चंदन की उंगली छटा जो शिवलिंग का जल बह रहा है इसके ठीक विप्रीत की ओर चंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के उपर जो दोसींग लगे रेते हैं उस पर schonden की उंगली ये गब लगाई जाती है या तो हमावस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूरवजों का उधार नहीं हुआ हमारे पूरवजों का कल्याण नहीं हुआ कोई दोगती में कोई चला गया है उसका बस एक बार, रोज नहीं जरुवत है, प्रती दिन जरुवत ही नहीं, महिने में एक बार, अगर हमावस्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन, अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है, अशुक यहाँ पर बर्णन कर रही है, मे प्रीय होता है, और चंदन ही यह कैसा होता है, जो पित्रों को भी प्रीय होता है, जिसका इस पर्शमात्र लगने से पूर्वजों का कल्यान हो जाता है, वह चंदन है, आपके घर में पित्रदोश है, आपको ऐसा utmost होता है, आपको लगता, तो किसी भी नौरात्री के पहले जो मवस्या पड़ती है अपश अंदाज लगाई है तो जिस दिन मवस्या रहे उस दिन चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजिए चोटा सा और कपूर का तुकड़ा रख कर उस कपूर को दर्वाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कर जला दीजिए और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रख्श की चाउँ में पक्चीओं के लिए ढाल दीजिए शुमाहपुरान की कथा करती है अगर मान लो पित्र आपको कश्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको इसा लगता है कि पित्रों का दोश है तो वो पित्रदोश, देवी, ये जो आप करेंगे, ये कब कर रहे हैं? अमावस्या के दिन आप उसको रखना है अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर आपने रखा कपूर के साथ में सुभा एकम पड़ गई नवरात्र लग गई उसी दिन उसको जला कर आपने पटक दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का नत्रश माफ्त होता है तो घर में से पित्रदोष समाप्त होकर लच्मी की घृद्धी प्राधम हो जाती है कारे में सिद्धत पार आजाता है माणलो अगर पित्रदोष हे तो करो, नहीं है बड़े अलमँस्ति सगाओ तो यह पित्रवोश योगनिया प्रवेश नहीं नहीं कर रही है एक छोटा सा उपाय अवश्य करिया है, मान लो कि आपको लग रहा है कि आपके आपको इसा महसूस होता हो मौस्य पढ़ती है चावल की कटोरी में है कपूर का तुकड़ा रखकर उस कपूर को दरवाजे के बाहर को पित्रों का इसमन करकर जला दीजी और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रक्ष की चाओं में पक्षियों के लिए डाल दीजी शुमाहपुराण की कता करती है अगर मान लो पित्र आपको कश्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे र रख रहे हैं अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर आपने रखा कपूर के साथ में सुभा एकम पड़क गई उसी दिन उसको जला कर आपने पटग दिया अर्था उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिरवाद जो प्राप्त होता है तो घर में से पित्रदोष पर जाकर किसी भी नदी तलाब बावडी कुवा कहीं ना कहीं जो आपके पास में हो वहाँ पर एक घी का दिया बत्ती का मूं डक्षिन की ओर करकर अवस्य जला करा जाना सारे पित्र दोस्त समाप्र हो जाए तो अगर नदी तलाब बावडी कुवा नहीं है तो पीपल का ब्रक्ष को हो या बेल पत्री का ब्रक्ष को या बठ का ब्रक्ष हो उसके नीचे लगा दो प्रदोस्काल में अमावस्यา के दिन लगाए जरूर क्यों कि अमावस्या सोला दिन तक पित्र मृत्यू लोक में आने के बाद में भोजन ग्रण करते हैं अमावस्या के दिन पित्र शाम के समय प्रदोशकाल में संकर भगवान का नाम जाप करकर नदी तला बावडी पर पानी पीने जाते हैं वहां से जल का अच्मन करकर पित्र अपने ल भीजवारों के लिखे के लिए़ इयुदारी पीजवार मतलों के लिएर जातर से फॉड़ रजल कर भीजवारों के लिए you हैं ने के लिए दो चाह कर दो